हाई मित्रों हुँचु डीम पटैल अना आपने बढ़ी रहाची दूरण दस्नु विग्णयान अन एपन तमारी फैवरेट रेफरेंस बुक दिर्जा सायंस बुकलेट माथी तो मित्रों अपने आगळ आ चेप्टर ना ओल्रेडी छो पार्ट पणे चुकिया छिये अना आजे आपने सरु करिये छिये अनो सात मों भाग तो आपने आगळ ना छट्ठा पाट नी अंदर सु सिखी गया छी ये स्वसन अने स्वसन ना भीप्रकार जारक स्वसन अजारक स्वसन अने एनना द्वारा जे ग्लुकोज ना विगेट ना परिपतो छे ये अनो अब्यास करियोना लाष्ट मां अपने येनो तफावच सी लास्ट वीडियो मा आजे आपने सिख्वा जे रहाची एना पची नो क्वेशन्स अने ए छे आजे मा ठाई छे एछे एटीपी जा तो अहीं जे एटीपी छे एसे एटीपी सूछे तो एतीपी आism g प्रक्रिया उर्जान्य चल्न Areas साइणाँ प्रकरिये अहुमा आ एक उर्जानु चलाण छे एट्येपीनू पूरु नाम सू छे तो एनू फुलफॉम छे एडीदीनो साइन्-ट्राई-फोस्पेट चे एट्येक चेatu North लखिया ची है के स्वसंदर्म्यान मुक्त थती उर्जा ए एडी पी अन्य पी माथी एटी पी बनावे जो आपने यहनु सुत्र लखुए तो क्याम लखाए आरीत लखी सकाए के एडी पी प्लस पी अहीं जे पी दर्शावेलों छे ए सुझ तो मिद्रों ए तमने जड़ावि अहीं जे उर्जा छे ए ए ए टी पी बने चे जनु फुलफों उपर आपने जो युशू छे एडी नो साइन ट्राइ फोस्पेड साधे मिद्रों ए ए टी पी नो उप्योग क्या थाई छे तो आपने एहीं लखी सक्ये के ए टी पी नो उप्योग प्रक्रिय दर्शावा अन्तिम फोस्पेड चे बंद टूटे अन्य ए दर्मियान एमा कितली उर्जा मुक्त थाई छे तो आपने हीं लखी सक्ये एमां थी 30.5 किलो जूल प्रती मोल समकोक्ष जितली उर्जा मुक्त थाई छे तो चालो अपने चवाब नू एक वर रिवाइस करी ले ये प्रत्तम एटीपी नू पुरू नाम सुचे तो एडीनो साइन ट्राइपोस्पेड आगल स्वसंदर में मुक्त थाती उर्जा कायास्वरूपे एडीपी अन्य साथे सू अकार्बनिक फोस्पेड लेके पी एमां थी सू बनाले छे एटीपी तो आपने एनु सुत्र आरिते क्या थाईजे तो प्रक्रियाओ दर्शाव कही गई अपने उधारण बुली गया जेमके प्रोटीन संसिलेशन उल्मी वेगनु वहन हलन चलान प्रचलान वगेरे अन्य एमाथी जेरेनु बंद टूटे तेरे किटली उर्जा मुक्त थाईजे तो 30.5 किलो जूल प्रती मोल जेली संकुस्पूर्जा मुक्त थाईचे और फचीन उजे क्विश्यांस छे वनस्पतियों के वायून विनिमें हवे आपड़ी पासे तो श्वासलिवां मेट नाक छे तो नाक द्वर वायून विनिमें थातो वाईचे प्रत्तु वनस्पति पासे नाकनी व्यवस्ताव अती है ना थी तो बजी वनस्पति न वायू नो विनी मैं के विरिदे था तो हशे જાलં આખ્ણએ એનઇ સમજી higher પ્રતમ વས્તુ તો વં સપતી માં विनीमै रंद्रोदवारा थाई छे आपने एपन खबर जिके वनस्पती स्वासमा कार्बन डायोकसाइड ले चे न ओक्सीजन दूर गरे चे तो ये जे क्रिया थाई चे न अंधारामा जेरे प्रका संसलेशन ना थाय मटे ए समय वनस पती ओक्सीजन अंदर ले छे जेरे सीओटू बहार काड़े छे तो एक क्रिया क्यारे थाय मात्र रातरी दर्मियान क्याम कारण कि रातरे प्रका संसलेशन थतू ना थी अना आ क्रियाने सु काहे छे तो एने सीओटू दूर थवानी क्रिया काहे छे आगलवदिये के जो दिवस दर्मियान जेरे प्रका संसलेशन थतू हुए त्यारे ए सू करए छे एक कारबन डायोकसाइड अंदर ले छे अना ओक्सीजन बहार काड़े छे आ क्रिया ने सु कहया चे तो एन्य ओक्सिजन दूर धवानी क्रिया पण कहया चे साथे गणी वनस्पती एवी पण चे के जे रात्री दर्मियान प्रकासन स्विशन न थतु आई छता पण ए अंदर सी ओटू क्रहण करे चे ने ओटू बहर काटे चे वह अपन गणा उदाहर चे चालो आपने जवबनेट मुख मा प्योची प्रमणे अंदर जुया प्रत्तम वनस्पती मा वायूनो विनी में रंधरो द्वारा थाई चे आर अंदरो द्वारा चे कार्बन डायोकसाइड अंदर प्रवेसे चे उक्सिजन बार निकले चे आने प्रसरण कहया चेन प्र का संस्टुशन थतू होई त्यारे सी ओटू अंदर प्रवेसे चे अनो ओटू बहार आवे चे आम अनो ओटू दूर थवाने करिया पंड कहीं शकाए नेक्स्ट त्यार पचिनो जे टॉपिक छे एचे स्वसन वी से नो तो आपने टेक्स्ट बूक मां स्वसन ने लगती एक प्रवरूति आपी छे जेने अपने थूड़ी समझी लेए जेम गे अहीं आपने उदहरण आपी जे माँचली के माँचली का अंग वडे वुडै तो आपने माँचली नी खासी है छे कən माँचली माह मोँ खुलू होई तेरे जालर फाटो बंध थाइज़ें अन्ä जेर मोग बंध होए तेरे जालर फाटो खुली जाती वाईच्य अन्ह साथे माचलियो छै एक मिनिट मा कितली वकत स्वासोज़़नों दर जोऊ मणतो होश्य तो आकञा कही सक्के के माचलियो नी अंदर पर एक मिनिट मा एक लेके प्रती एक मिनिट मा लगबग 16 थी इठी यो तिर वकत स्वासों स्वासों दर जोवा मड़े छे तो सु मनुष्यमा अपन अटलों होतो उशे बिल्कुल ने मनुष्यमा जे सरेरा स्वासदर छे ए लगभग एक मिनिट नी अंदर बार्थी सोड हुआई छे रिपिट करूँचू मनुष्यमा सरेरा स्वास्तदर किटलो हुआई छे बार्थी सोड पर एक मिनिट हुआई छे तो नैक्स्ट हवे आपना सरू करवा जही रहाए छी एक आई एमपी सवाल जवाब एछे मनुष्यनू स्वसंत अंत्र एना विससे आपने विस्त्रूत माहीती लखवानी छे तो सरू करता पहला मुथ अमने अही आक्रूती मकितलाक नाम निविजिशन छे एना पहला समझावी दव दियान अब जो सवक्रताम अही जे दर्श आवेलू छे एचे नासी का कोटार अंदर तरफ छे एचे मूक गुहा त्याथी स्वास क्या जाईचे कंठ नड़ी कंठ नड़ी नी नीचे होईचे स्वर्यंत्र एना अपने स्वर्प पेटी पन कहिया छी आगल वदिये तो त्याथी ये जाई स्वास नड़ी नी अंदर वास नड़ी माथी ते क्या जाईचे तो स्वास वाही नियो मा अन्द त्याथी ये फेप्सामा प्रवेस ये फेप्सानी अंदर सू आवेला छे तो ये वायू कोष्टो आवेला छे आ वायू कोष्टो आर एनी रचना अपने वधार डीटेल मा आतराफ आपी चे यह वायू कोष्टों नी अंदर वायूनों विनी मही धाई चे तो चाल अपने थियरी समझवानों प्राइत ने गरिये प्रता अहीं जे कोई पड मनुष्य हुआई छे यह उते स्वास ले चे लेके जहरे हवाने अंदर धाखल करे चे त्यारे यह हवा सेन अपने द्वरा दाखल थाई चे नसकोरा एकले के आपनों जे नाकनू बहार नू चिद्र चे तो आपने प्रत्थम लाइन लखेशू आ रिते के मनुष्यमा नसकोरा द्वरा हवा सरीनी अंदर डाखल थाई चे अगल वदिये नसकोरा नी अंदर कई वस्तु आवेली चे पैलू छो एना मार्गमा नाना रोम एकले वाल जेवी रचना अने बीजू चिकाश वाली ग्रांती जेना आपना सु कईया चिया सलेश्म कईया चिया तो एना मार्गमा नाना रोम एकले के वाल जेवी रचना अने बीजू आवेलू छे सलेश्मा आगल वदिये आप बन्न सुका मुआई छे तो एनु कारण छे के एना द्वारा हवा अने कि क्लिक अशुद्धियो जेनी अंदर गलाई जाई छे तले कि कच्रों अंदर दाखल थाई सकतो ना थी आगल वदिये हवा नस्कोरा माती हवा क्या प्रवेसर चे कंठ नड़ी ग्रीवा तो अहीं जुये के कंठ नड़ी छे एक एवी रचना चे पैली वस्तु ए हवानो मार्ग बन न थाई ए माटे कंठ नड़ी नी अंदर कास्थी माई रचना आवेली छे तम नाना जुरुण मा आनो टोपिक सिखिने आवेला चो क्या आपण सरीर्नी अंदर कास्ती अने अस्ती इवा भी एह हड़का होई छे तो आप कंठ नड़ी मा कास्ती जिवी रचना आवाई छे अवे ए हवा छे ए हवा कंठ नड़ी मार्पते अहिया जुये तो क्या जाई छे स्वास नड़ी अने स्वास नड़ी ती आगल वद्याचे फैपसामा नीचे दरफ तो आपने अहीं लखेशु के हवा कंठ नड़ी मार पते स्वास नड़ी एन त्याथी फैपसामा प्रवेशेचे तो हवे अपने मुद्दो कयो बनावीशु फैपसा अवे फैपसा ए पैली वस्तु तो जोडी मा आवेला छे अपने नहीं दीखे रहा छे मन्ने इतरा जोडी मा आवेला छे સાતે ફેપસાની અંદર છે આ માર્ગ નાની નાની નલી કામાં અહીં જોઈ રાય છે એ વિબાજીત થઈ જાઈ છે તો આપણે અહીં લખીએ કે એ પેપસાની અંદર આ માર્ગ નાની નાની નલી કામાં વિબાજી થઈ જાઈ છે અને અંતે સુ બનાવે છે તો અહીં એ ફુગા જેવી રચના બનાવે જેને આપણે સુ કઈએ છે વાયુ કોષ્ટો આરે સાતે વાયુ કોષ્ટો ની જે દિવાલ છે એ રુદીર કેસીકાની જાળ સ્વરૂપની રચના છે તલેના ઉપર જાળ ની અંદર દાખળ થાય અવે નસ્કૂર આમા કઈ બેવસ્તુ આવેલી છે એક્તો ના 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 વાળ જેવી રચના જને ના થાય એમાટે કંડ્ર નાળેમાં કાસ્થી જેવી રચના આઈ છે અને હવાં કંડ્ર નાળી મારફતે ક્યા પ્રવ જેરાચી એના પછીનો ક્વીશન્સ એચે મંંશ્યમાં સ્વાસો સ્વાસની કરીયા વિધી સમજાઓ આનો અરથ્થ એવ જાક્ટુ બની જાઈ જાક્ટુ બની જાઈ અને એના લીદે જે ગુહા છે જગ્યા છે એ મૂટી બની જાઈ છે ફરી હવા ફેપસામાં દાખળ થાઈ અને વાયું કોષ્ટો છે એઆ કા હવાથી બરાઈ જાસે જો આપણે અહીં આક્રુતી એતો આપણે થૂડી વાદાર કબર પર્તે આપણે સ્વાસં અંદર લીદે લો છે એ સમાય પાંસળી છે એક્યાસે ઉપ કરે છે અવે સીઓ ટુત્યાં મુક્ત થાશે એટલે ઓટું ઓટોમેટિકલી સુથાશે ગ્રહણ થાશે અને જેથી કે સૌપ્રથામ આપણે સ્વાશ અંદર લીદો પાશે પરખ્યાં જેથી ઉરોદર પટલ ચેપ્ટો બનેચે અને ગુહાં મૂટી બનીગી અવે આ સમયે હવા ફેપ્સામાં દાખળ થઈગે એટલે વાયું કોષ્ટો આવાથી સુથાયાય આશે પર બનીમય થાય વાયું ની આપલે એનમાટે માનવ ફેપ્સામા મહતમ ખ્ષેત્ર પળ પ્રાપત થાય એમાટે કઈ રચના તો ઉપર આપણે જોયું કઈ રચના જે વાયું કોષ્ટો સાથે અની પરતે આવેલી કેટલેક રુદિર કેશી કાઓ તો અહીં જે વાયું ના વિની માટે માણવ ફેપસામાં મહતમ ક્ષેત્ર પળ પ્રાપતથાય એ માટે કઈ રતના આ કલેછેમ